कांग्रेस की सिंबल पे ये टेप चिपका दिया गया था। यहाँ प्रशासन सतर्क हो जाए, नहीं तो हम लोग यहाँ वोटिंग रुकवा देंगे।
चुनावी महायज्ञ में आज अंतिम आहुति, आज अंतिम चरण का मतदान है और सोचिए प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र से दिल दहला देने वाली घटनाएं हमारे सामने आ रही हैं। देश के प्रधानमंत्री डंके की चोट पर कहते हैं कि 400 पार, 400 पार, 400 पार, लेकिन सोचिए लगातार पोलिंग बूथ पर ईवीएम की गड़बड़ियां कैसे की जा रही है और इलेक्शन कमीशन हुआ करता था। ऐसे तमाम लोग सवाल खड़ा कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन जो है वो हाथ पे हाथ रखकर सो रहा है और सोचिए सरेआम भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने के लिए धांधली कर रही है। पोलिंग बूथ पर मशीनों की गड़बड़ी की खबरें हमारे सामने आ रही हैं और यहां तक कि पोलिंग बूथ पर जनता को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सोचिए प्रचार प्रसार अंतिम चरण का चुनाव है। आज भारतीय जनता पार्टी अंतिम चरण में भी अपना प्रचार प्रसार नहीं रोक रही है। सोचिए आचार संहिता का पूरे सात, सातवें चरण तक भारतीय जनता पार्टी ने मजाक बना के रख दिया। इलेक्शन कमीशन तो छोड़ ही दीजिए, वो हुआ करता था 19 से पहले, 14 से पहले, लेकिन अब 24 में किस तरीके से बिना इलेक्शन कमीशन के चुनाव किया जा रहा है और सरकार इस देश में एक वोट एक राजनीति पर काम कर रही है। सोचिए किस तरीके से लोगों के फंडामेंटल राइट्स को भी छीनने की कोशिश कर रही है। वोट का अधिकार जो सरकार को चुनने के लिए जनता के पास एकमात्र उसका हथियार है, उस हथियार को भी कमजोर बनाने के लिए बीजेपी सरकार लगातार काम कर रही है। सोचिए चुनावी जंग में भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री ने क्या कुछ नहीं कहा। चुनाव आयोग पट्टी बांधकर सोता रहा, मंगलसूत्र से मुजरा तक देश के प्रधानमंत्री ने मंचों से करा दिया, लेकिन मजाल है कि उनके मुंह से मणिपुर पर एक शब्द निकला हो, महंगाई पर निकला हो, बेरोजगारी पर निकला हो, अग्निवीर पर निकला हो। जब जब उन्होंने मुंह खोला है उन्होंने अपने एम फैक्टर पर ही वोट मांगने की लूट मचा रखी है। आप देखेंगे मंगलसूत्र, मुजरा, मुसलमान, मस्जिद, यहां तक कि मटन मछली के साथ साथ अब महात्मा गांधी पर भी सवाल खड़ा कर दिया। वो एक इंटरव्यू के दौरान कह रहे थे कि एक फिल्म आई थी, उसके बाद ही देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को लोग जानने लगे। महुआ मोइत्रा ने बड़ी बात कही है कि जब तक गोधरा कांड नहीं हुआ था उससे पहले भी नरेंद्र मोदी को कोई नहीं जानता था। नरेंद्र मोदी पूरे तरीके से फंसते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि आज अंतिम चरण का मतदान है, लगातार धांधली की जा रही है, सरेआम गुंडई की जा रही है, पोलिंग बूथ पर लोगों को परेशान किया जा रहा है और जगह-जगह ईवीएम बंद होने की खबरें भी हमारे सामने आ रही हैं। और ऐसे चुनाव आयोग दावा करता है कि इस चुनावी महापर्व में आप हिस्सेदारी लीजिए, क्योंकि लोकतंत्र को बचाना है, क्योंकि संविधान को बचाना है। लेकिन सोचिए, क्या वाकई में संविधान को मानने वाली भारतीय जनता पार्टी, जो लगातार मंचों से संविधान की, आरक्षण की, S T, S C, O B C की बात करती है, सबके रिप्रेजेंटेशन की बात करती है, वो वाकई में उसको इम्प्लीमेंट करती है कि नहीं? तो सोचिए, आपको दिखाया कुछ और जाएगा और उसकी हकीकत कुछ होगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का लगातार चाल, चरित्र और चेहरा हमेशा से कुछ और ही रहा है। बलिया से खबर आ रही है कि ईवीएम में गड़बड़ियां पाई गई हैं, ईवीएम मशीनें खराब हैं। और सोचिए, अंतिम चरण में भी भाजपा जो है वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही है। कैसे चुनाव जीतने के लिए वो किसी भी क्रूरता पर उतरने के लिए तैयार है। देश के प्रधानमंत्री ने तो प्रधानमंत्री पद की भी गरिमा को तार-तार कर दिया था। अमरेंद्र पटेल लिखते हैं, बलिया में ईवीएम मशीन में वोट डालकर जा रहा है, ब-, महिला ने शिकायत करने पर पुलिस द्वारा धक्के मारकर बाहर कर दिया। ये सब पुलिस प्रशासन और बूथ अधिकारियों की मिलीभगती से हो रहा है। सोचिए कैसे महिला ने वोट डाला और उसको धक्के मारकर बाहर कर दिया प्रशासन ने, क्योंकि जल्दबाजी इतनी है कि उनको लगता है कि हम कैसे 400 पार का आंकड़ा पार कर ले। लेकिन 10 साल का एक फेल प्रधानमंत्री का फेल रिपोर्ट कार्ड बता रहा है कि इस बार आप 400 पार नहीं, इस बार आप सत्ता से बाहर होने वाले हैं। सोचिए, बीजेपी को वोट देना मतलब रोजगार की जगह लाठी मिलने की पूरी गारंटी। क्या आप लठ खाने के लिए तैयार हैं? तो ये लोकसभा चुनाव के दौरान इस तरीके की वीडियोस भी वायरल हो रही हैं। किसानों को पिटवाया गया, युवाओं को पिटवाया गया, महिलाओं को खदेड़ा गया, महिलाओं को नग्न करके घुमाया गया, लेकिन देश के प्रधानमंत्री ने इन तमाम मुद्दों को नजरअंदाज करके तमाम टीवी चैनल्स पर बैठ के वो अपना गुणगान कराने में व्यस्त थे, लेकिन जरूरी मुद्दों पर ना देश की जनता से बात की, ना देश की जनता के मुद्दे सुने, और देश के प्रधानमंत्री ध्यान मुद्रा में विलुप्त हो गए, या ये कहें वो ध्यान को भटकाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इवेंट मैनेजमेंट पे देश के प्रधानमंत्री बहुत अच्छे से काम करना जानते हैं, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री को अच्छे से पता है ये प्रधानमंत्री काम एक मदारी ज्यादा है और ये अपना डमरू दिखा के जनता को हंसाना जानते हैं, क्योंकि जरूरी मुद्दों पर बात ना कर पाए जनता। अगर जनता का ध्यान भटकाना है तो आप उसको सर्कस देखने में व्यस्त कर दो। तो इसी पॉलिसी पे काम करती है बीजेपी सरकार, देश के प्रधानमंत्री।
चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन शर्म है या बेचकर खा गए हो? यूपी में भाजपा पोलिंग स्टेशन के निकट बैठकर खुलेआम इस प्रकार से चुनाव प्रचार प्रसार कर रही है और मतदाताओं को बहका रही है, डरा धमका रही है तथा चुनाव आयोग की हर गाइडलाइन को धत्ता बताकर बेईमान पूर्वक चुनाव में बेईमानी कर रही है। उस पर आप लोगों की चुप्पी और एक्शन ना होना चुनाव आयोग की झुकी रीढ़ हड्डी को दर्शा रहा है। अपना ईमान, धर्म, जमीर सब भाजपा सत्ता के हाथों बेच दिया आयोग और आयोग के अधिकारियों ने। यही आपकी ईमानदारी है। ड्रामे का सच जो है वो अब एक्सपोज हो चुके हैं। शर्म कीजिए आप लोग। तो ये बीजेपी जो है वो कैसे पोलिंग बूथ पर भी अपना प्रचार प्रसार कर रही है। देश के प्रधानमंत्री कहीं पर भी अपना फोटो छपवाने से बाज नहीं आते। अगर कोई व्यक्ति मर भी रहा होगा ना, सोचिए कोरोना की वैक्सीन पर भी देश के प्रधानमंत्री ने मौक अवसर, आपदा को अवसर बना लिया था। जब लोग मरने लगे, लोगों की जाने जाने लगी, तो वेबसाइट पोर्टल से ही अपना फोटो हटा लिया। ये अच्छा अच्छा क्रेडिट खुद लेना चाहते हैं, लेकिन सोचिए जनता की हालत का जिम्मेदार कौन है, इसका अभी तक कोई ना सवाल कर रहा है, ना बहस कर रहा है और ना इन मुद्दों को कोई पत्रकार उठाने की कोशिश कर रहा है। गाजीपुर मोहम्मदाबाद में बूथ पर मारपीट की सूचना, बूथ संख्या 419, 420 पर मारपीट की सूचना। सूचना के बाद बड़ी संख्या में फोर्स मौके पर पहुंची। रेवतीपुर में भाजपा ब्लॉक प्रमुख ने मारपीट की समर्थकों के साथ मिलकर भाजपा के पोलिंग एजेंट को पीटा। सोचिए, लगातार भारतीय जनता पार्टी गुंडागर्दी के बलबूते पर चुनाव जीतने का काम करती है। इनका जो काला इतिहास है पूरी दुनिया जानती है। जो जो इनकी पोल खोलेगा, ये उन पत्रकारों को डराने की कोशिश करेंगे, उनके चैनलों को बंद कराने की कोशिश करेंगे, उनको नोटिस भिजवाएंगे, उनके ईडी, सीबीआई, ना जाने तमाम तरीके की एजेंसियों से डराने की कोशिश करते हैं। वाराणसी में चुनाव अधिकारियों की धांधली पर उतर आए हैं। मतदाताओं का आरोप है इंडिया अलायंस के उम्मीदवार के नाम के आगे पर्ची लगा दी गई है। देखिए इलेक्शन कमीशन ने क्या हाल कर दिया है लोकतंत्र का। ये महिलाओं की आप पहले पीड़ा सुनिए।
कांग्रेस की सिंबल पे ये टेप चिपका दिया गया था, वहाँ से ये अपने हाथ से टेप उखाड़ी है और ये सारे बूथ पे धांधली हो रही है यहाँ पे।
नब्बे इक्यानवे बानवे सब पे है वही।
तो सुना आपने किस तरीके से सरेआम धांधली के दम पर चुनाव जीतने की कोशिश की जा रही है और देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि अब की बार मोदी सरकार, वो भी 400 पार। गजबे धांधली चल रही है वाराणसी में। इस तरह 420 करके 400 पार लाएंगे। वोटरों का आरोप है कांग्रेस के हाथ के सिंबल पर टेप चिपका कर पंजे को छुपा दिया गया। पंजे पर टे-, चिपके टेप को उखाड़ कर इन लोगों ने फिर फेंक दिया। सोचिए, इंडिया गठबंधन की बढ़ती सीटों को देखकर भाजपा जो है वो बौखला गई है, भाजपा जो है वो हड़बड़ा गई है, क्योंकि भाजपा को अब समझ आ गया है कि इस बार वो सत्ता से जाने वाले हैं। बलिया लोकसभा सीट के एलडी कॉलेज पोलिंग बूथ पर पोलिंग अधिकारी अपनी मनमानी कर रहे हैं, बिना वोट डाले ही मतदाताओं को वापस भेजा जा रहा है। इलेक्शन कमीशन, आप लोग ये ईमानदारी चुनाव कराने का ढोंग क्यों रचते हैं जब भाजपा के एजेंट बनकर ही आपको काम करना है? तो इलेक्शन कमीशन का जो भरोसा था, पहले मीडिया का भरोसा खत्म हुआ, फिर इलेक्शन कमीशन का भरोसा खत्म हुआ, एजेंसियों का भरोसा खत्म हुआ और भाजपा सरकार का तो भरोसा पिछले दस सालों में जनता के बीच में बन ही नहीं पाया। बनारस में कांग्रेस के सिंबल पर कागज चिपका कर डंका बजाया जा रहा है। मित्रों, केचुआ सो रहा है। केचुआ मतलब यानी इलेक्शन कमीशन पर लोग लगातार सवाल कर रहे हैं। और बलिया लोकसभा की नगर विधानसभा की बूथ संख्या एक सौ इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन पर बीजेपी के लोगों के द्वारा किया जा रहा भाजपा का प्रचार, संज्ञान ले चुनाव आयोग, क्या यही है आपकी ईमानदारिता? लगातार भाजपा सरकार जो है वो बात बात पर ईमानदारी का पाठ पढ़ाती है। सोचिए, भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो में जनता के लिए एक शब्द नहीं था। उनके मैनिफेस्टो में मंगलसूत्र था, मुजरा था, महात्मा गांधी था, ममता बनर्जी थी, मटन मछली मजा, मजार मुसलमान था। लेकिन 10 सालों में भारतीय जनता पार्टी ने एक बार नहीं कहा कि हमने 10 सालों में विकास किया है। गुंडागर्दी के दम पर डराकर धमकाकर जनता से वोट मांगकर कैसे बीजेपी सरकार सत्ता में आना चाहती है। लेकिन सोचिए, जो 14 में आए थे इस बार वो 24 में नहीं आने वाले हैं, जैसा कि नीतीश कुमार का स्टेटमेंट था। देश की जनता अब इनको अपनी वोट से चोट करेगी और जिस तरीके से धांधली के बलबूते पर चुनाव जीतने का प्रयास हो रहा है, भारतीय जनता पार्टी का इस बार प्रोपेगेंडा पूरे तरीके से फ्लॉप होता चला जाएगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का चाल, चरित्र और चेहरा देश की जनता समझ चुकी है। इस वीडियो पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।